स्वागत है आपका हमारे चैनल सरकारी एकेडमी में। आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि कोटक महिंद्रा बैंक की वेबसाइट पर आने के बाद आपको अपना जो है आधार कार्ड को किस तरीके से जो है यहाँ पर लिंक करना है। तो दोस्तों हम यहाँ पर कोटक महिंद्रा बैंक की ये वेबसाइट ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पर आ चुके हैं। इनकी जो वेबसाइट है कोट W W dot Kotak dot com. आपको गूगल पर आ जाना है, कुछ नहीं लिखना है आपको, सिर्फ यहाँ पर कोटक लिख देना। कोटक लिखने के बाद आपको इसे सर्च कर देना है। यहाँ पर जो ये देख रहे हैं आप सेकंड नंबर पर H T T P S Kotak dot com, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जब आप इस पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर आप आ जाएंगे, जिस तरीके से इधर खुला हुआ है इसी तरीके से इधर खुल जाएगा। अब यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है, ऊपर सबसे पहले नीचे आ जाना। अगर आप मोबाइल पर ये प्रोसेस करना चाहते हैं, हालांकि मैं कंप्यूटर पर दिखा रहा हूँ, अगर आप मोबाइल पर ये प्रोसेस करना चाहते हैं तो गूगल क्रोम में जाना है, आपको कोटक डॉट कॉम लिखना है और यहाँ पर आने के बाद आपको डेस्कटॉप मोड को ऑन कर लेना है। जब आप डेस्कटॉप मोड को ऑन कर लेंगे तो उसके बाद बिल्कुल ऐसे ही आपकी मोबाइल पर भी दिखाई देने लगा। यहाँ पर आधार सर्विसेज आपको सबसे नीचे आने के बाद बैक टू टॉप के नीचे ढूंढ लेना है। जब आप आधार सर्विसेज को ढूंढ लेंगे तो यहाँ पर लिंक your आधार का ऑप्शन आ जाएगा। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो है इस तरीके से एक पेज खुलकर आ जाएगा। आपको करना क्या है, यहाँ पर देखिए ऑथेंटिकेट प्रोसेस और सक्सेस, यहाँ पर तीन ऑप्शन आ रहे हैं। तो आपको सबसे पहले यहाँ पर रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर लिख देना है और उसके बाद यहाँ पर अपनी डेट ऑफ बर्थ, इसके अलावा आप यहाँ पर अपना सी आर एन नंबर भी लिख सकते हैं। तो जैसे अभी हम यहाँ पर ऐसे ही मैं डमी लिख दे रहा हूँ, कुछ भी नंबर नहीं लिखता हूँ। तो यहाँ देखिए ये मैंने लिख दिया one two three four five six seven eight nine zero, लेकिन आपको यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर लिखना है सही सही, और उसके बाद जो है आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ लिखनी है। डेट ऑफ बर्थ में आपको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ जो है यहाँ पर देख लेना है, जैसे आपकी डेट ऑफ बर्थ मानकर चलिए उन्नीस सौ बानवे है और फरवरी अप्रैल जून जो भी है, जैसे हम मान लेते हैं दो जून उन्नीस सौ बानवे, तो यहाँ पर मोबाइल नंबर और डेट ऑफ बर्थ। इसके बाद आपको ओ टी पी पर सेंड कर देना है, या फिर सी आर एन नंबर है तो सी आर एन नंबर लिख देना है। लेकिन अगर आपके पास ऐसा कुछ नहीं है तो आपको डेट ऑफ बर्थ पर ही रहने देना है। तो आप डेट ऑफ बर्थ पर रहने देंगे इसे, तो यहाँ पर इस तरीके से डेट ऑफ बर्थ पर रहने देंगे। तो उसके बाद ये सब प्रोसेस करने के बाद जो है आपको सेंड ओटीपी पर क्लिक कर देना। आपके पास एक ओटीपी भेजा जाएगा, यहाँ पर नीचे एक और ऑप्शन आ जाएगा, वहाँ पर ओटीपी भर देना। और उसके बाद दो ऑप्शन आएंगे, सबसे ऊपर वाला डीबीटी के लिए आपको यानी सब्सिडी आदि के लिए जो ऊपर वाला ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है। अगर आपका किसी अन्य बैंक में पहले से ही डीबीटी है तो आपको यहाँ पर इस प्रोसेस को नहीं करना चाहिए, लेकिन फिर भी अगर आप करना चाहते हैं तो नीचे सेकंड वाले ऑप्शन पर बता देना है कि मेरा पहले से ही है तो मैं नहीं करना चाहता हूँ। तो अगर आप करना नहीं चाहते हैं तो फिर इस प्रोसेस को अपनाने का कोई फ़ायदा नहीं है। लेकिन अगर आपका डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र यानी डीबीटी सब्सिडी आदि के लिए आपने किसी कोई बैंक आपका लिंक नहीं है आधार से, तो उसको आपको लिंक करना है। उसके लिए फर्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और सक्सेस हो जाएगा। तो इस तरीके से आपको जो है आधार नंबर जो है अपना आधार Aadhar Card को उसके साथ अपडेट कर देना है, बैंक अकाउंट के साथ लिंक कर देना है। इस तरीके से आपका डीबीटी यानी direct benefit transfer subsidy LPG gas के लिए जो है लिंक हो जाएगा। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो हमारे चैनल सरकारी अकेडमी को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और आप हमारी वेबसाइट सरकारी अकेडमी डॉट कॉम पर भी जा सकते हैं, जहाँ पर आपको नए नए आर्टिकल्स पढ़ने के लिए मिलते हैं। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।